92.7 Big FM पर आप सुन रहे हैं सहर भजन सम्राट अनूप जलोटा के साथ 92.7 Big FM पर सहर कारकम मैं अनूप जलोटा आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ आज देखे कितना सुन्दर एक दोहा हमको मिला कबीरदाजी का जो ऐसी बात कहता है जो हम सबको समझनी ही चाहिए अपने जीवन में उतारनी ही चाहिए दुख में सुमिरन सब करे सुख में करे न कोई जो सुख में सुमिरन करे तो दुख काहे कोई सुख के आनंद में हम भूल जाते हैं कि इश्वर का भजन भी करना है और जब दुख आता है तो हम भगवान का भजन करने लगते हैं अरे सुख में करो ना कि भजन में इतना आनंद मिले कि दुख आये ही नहीं आप भगवान के भजन में इतना लीन हो जाएं कि आपको अभासी ना हो कि ये दुख चीज क्या है ये तो सुख ही सुख में जीवन गुजर गया इसलिए सुख में सुमिरन अवश्य करिए जिससे की दुख जब हो तो उसका अभासी ना हो दुख तो आना ही है, हर एक के जिवन में आता है लेकिन दुख आएगा ही नहीं क्योंकि आप भगवान के भजन के सुख में हर वक्त लीन रहेंगे, उस नशी में रहेंगे 92.7 Big FM पे आप सुन रहे हैं सहर कारगम, मेरे साथ यानूजलोटा के साथ और अब मैं आपको लेके चलता हूँ एक बहुत ही सुन्दर स्थान पर आज आपको लेके चलता हूँ रगुनाजी मंदिर सुल्तानपुर कुलू में, हिमाचल में कुलू मनाली आपने सब सुनाई होगा तो कुलू में ये स्थान है, हिमाचल में रगुणा जी मंदिर उसकी आपको कथा सुनाता हूँ सुनते रहे 92.7 Big FM पर मुझे सहर कार्कमे सुनते रहे सेहर भजन सम्राट अनूप चलोटा के साथ 92.7 Big FM पर आप सुन रहे हैं सहर भजन सम्राट अनूप चलोटा के साथ 92.7 Big FM पे आप सुन रहे हैं सहर कारकम मेरे साथ यानी अनूप जलोटा के साथ और आपको लेके चल रहा हूँ रगुनाज जी मंदर सुल्तानपुर कुलू में हिमाचल में एक बहुत सुन्दर ये मंदर है भगवान राम का मंदर बहुत प्रिसिद मंदर है दसहरे में तो क्या धूमधाम से यहां पर चहल पहल होती है लोगा आनंद लेते हैं और ये मंदर जो है इसको कभी देख़िए तो ऐसा लगता है कभी मंदर लगता है कहीं पिरामिट जैसा लगता है वो मिश्र है कुछ उसके आर्किटेक्शर में आरती वहाँ दिन में पाच बार की जाती है राजा जगत सिंग कुलू के शासक थे वहाँ एक व्यापारी दुरगा दत्ता ऐसी कोई ख़बर फैल गई कि उस दुरगा दत्ता के पास बहुत से मोती हैं जो अनमोल मोती है राजा जगत सिंग को भी यह बात पता लेगी और उसने दुरगा दत्ता से कहा कि तुम मुझे वो मोती दे दो मैं अपने पास रखूँगा सुना है तुम्हारे पास बहुत ही कीमती मोती हैं सच तो ये था कि दुरगा दत्ता के पास ग्यान के मोती थे और कोई मोती नहीं थे लेकिन राजा नहीं माना और राजा ने कहा कि मैं तुम्हें फासी दे दूँगा अगर तुम मुझे वो मोती नहीं दोगे दुरगादत्ता इतना अधिक डर गया कि उसने अगनी दाहा दे दिया वो अगनी में बैठ गया और अपना जीवन समाप्त कर लिया और श्राप दे गया वो राजा जगस सिंग को कि आज से जब भी तुम कुछ अन खाओगे तो वो कीड़े हो जाएंगे जो पानी पियोगे वो खून बन जाएगा अब तो राजा जगस सिंग की हालत खराब की कैसे उसका जीवन चलेगा एक ब्रामण को वो मिला और पूछा कि हे ब्रामण मुझे बताईए कि इस श्राप से मुक्ति कैसे मिलेगी ब्रामण ने कहा कि आयोध्या में एक मूर्ति है रगुनाज जी की वो यहाँ लाओ उसे अपने पास रखो और उससे तुम इस श्राप से मुक्ति पाओगे उसके बाद वही ब्रामण आयोध्या गया और वहाँ उसने वो मूर्ति चुराई और उसको कुलू की तरफ फिले के चला लेकिन रास्ते में लोगों को पता लग गया कि ब्रामण ने ऐसा ऐसा किया है और उस ब्रामण से पूछा कि यह तुम क्यों कर रहे हो तो उसने बताया कि ऐसा ऐसा राजा जगत सिंग को श्राप है और यदि ये मूर्ति वहाँ पहुचेगी तो वो श्राप से मुर्ति मिल जाएगी लोगों ने कहा ठीक है लेकिन ये मूर्ति को हम नहीं जाने देंगे यहां से और उस मूर्ति को वापत उठाके वो आयोध्या की ओर चले वो मूर्ति हिली भी नहीं और जब उसको उठाके कुलू की ओर ले जाने लगे तो मूर्ति बिलकुल हलकी हो गई आयोध्या की ओर ले जाएं तो भारी है कुलू की ओर ले जाएं तो बिलकुल हलकी है लोग समझ गए कि इशारा क्या है प्रभू का और वो मूर्ती कुलू पहुची वहाँ पर रगुनाज जी का मंदिर बना बहुत सुन्दर मंदिर बना और उसके बाद राज़ जगश सिंग ने उस मूर्ती का चर्णामरत पिया उस मूर्ती को पूजा की उस मूर्ती का आशिर मिले तक रगनाज जी के मंदिर के दर्शन करने के लिए कुलू जरूर जाएं सुन्दर इस्थान है सुन्दर मंदिर है आपकी यात्रा सफल होगी 92.7 Big FM पर आप सुन रहे हैं सहर का अरगम मेरे साथ यानी अनूप जलोटा के साथ और अब मैं आपको एक भजन सुनाता हूँ उसका आप भी आनन दे मैं भी आनन देता हूँ सुनते रहे सहर भजन समराथ अनूप जलोटा के साथ 92.7 Big FM 92.7 Big FM पर आप सुन रहे हैं सहर, भजन समराथ, अनूप चलोटा के साथ दुर्यो धन के मेवात्याग्यो साग विदुर घर खाई सबसे उची प्रेम सगाई जूठे फल शबरी के खाई बहुबिद प्रेम जताई प्रेम के वश निर्प सेवा कीनी आप बने हरिनाई सबसे उची प्रेम सगाई सबसे उची प्रेम सगाई राज सुयग्य युधिष्ठिर कीनो तामे जूठ उठाई प्रेम के वश अरजुन रथ हां क्यों भूल गए ठक राई सबसे उची प्रेम सगाई सबसे उची प्रेम सगाई ऐसी प्रीत बढ़ी ब्रिंदा बन गोपिन नाच नचाई सूर क्रूर इस लायक नाही कहलग करो बढ़ाई सबसे उची प्रेम सगाई प्रेम के वश में प्रभू क्या क्या करते हैं अपनी सारे विश्ष्ष्टाओं को भूल जाते हैं अपनी शक्ति को भूल जाते हैं 92.7 बीग F M पे आप सुन रहे हैं सहर कारेकशम मेरे साथ यानिया नूज जलोड़डा के साथ आज आपको मिलाता हूँ एक बहुत अच्छे गायक श्री ओम व्यास जी से ओम व्यास जी बहुत अच्छा गाते हैं, बहुत अच्छा संगीत बनाते हैं, लिखते भी बहुत अच्छा हैं और खास तोर पे राजस्थानी समाज में इनका बहुत बड़ा नाम है तो जल्दी आपको मिलाता हूँ श्री ओव्यासी से जल्दी ओव्यासी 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 जो इस कालिकरम को सुनते हैं, वो ये जानना जरूर चाहेंगे कि आपके जीवन में संगीत कैसे आ गया है? मेरे जीवन में जो संगीत आने का सबसे बड़ी उपलब्दी है, मेरी मा राधा देवी ही, वो अक्सर सुबह मॉर्निंग में उठकर के, जब चाकी पीसा करती थी उस जमाने में, तो हमेसा मीरा भाई के बशन गया करती थी, कि मा ने चाकर राखो जी, घृधारी मा ने चाकर राखो जी, तो उस तरह फिर आपे आगे चल के किसी से सीखना शुरू की थी? तो आज कैसा रहेगा कि वही भजन हम इन लाखो शुताओं को सुनाएं, बिल्कुल बिल्कुल सही बात है, हो जाए, आरम करें जाग लगाशो, नित उट दरसन पाशो, विंदावन की कुझ गलिन में, विंदावन की कुझ गलिन में, गोविन लीला गाशो जी, मन चाकर राखो जी, ओम ब्यास जी, कमाल है, अपने आगे जो बातावरन बना दिया है, उसका हमने बहुत आनंद लिया, हमारे सारे शुरुता बड़े प्रसन है, आज का सहर का आरकम यहीं समावत होता है, नमश्कार.